तो और मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सभी के हाल चाल बहुत बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। तो आज जो है मार्केट काफ़ी अच्छे से पॉजिटिव दिखा। फिलहाल जो है मार्केट ऐसे पोजीशन पे है जहाँ से एक तगड़ा सा फॉल भी दिखा सकता है और तगड़ा सा जो है कमबैक भी दिखा सकता है। वैसे तो अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है, अब और करेक्शन की उम्मीद नहीं रखेंगे और हो भी जाता है तो कोई दिक्कत की बात होगी नहीं यहाँ पर। बाकी हम बात करेंगे आज कुछ स्टॉक्स की जिन पे आप स्विंग ट्रेड के लिए नज़र बना के रख सकते हो और इसके अलावा कुछ ऐसे स्टॉक्स भी बताऊंगा जिन पे आप मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए नज़र बना के रख सकते हो। बाकी अगर आप नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। जो स्टॉक आता है अपनी लिस्ट पे वो है के एन आर कंस्ट्रक्शंस। अगर आप इस स्टॉक की बात करोगे तो रिसेंटली इसके रिजल्ट्स आउट हुए थे और उसके बाद जो है काफ़ी अच्छा गैप अप ओपन हुआ था। उसके बाद जो है अगर आप वीकली टाइम फ्रेम अगर आप इसका देखोगे तो एक जगह पे जो है कंसोलिडेशन दिखा रहा है। अगर आप इस कंपनी की बात करते हो तो ये जो है एक काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रही है, यानी कि फ्यूचर में जो है काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी इस कंपनी की तरफ से दिखाई पड़ रही है। अब ऐसे में जो है आर वी एन एल हो गया या फिर एन बी सी सी हो गया, इनके वैल्यूएशन के मुकाबले ये काफ़ी ज़्यादा सस्ती मिल रही है और इसका जो है ग्रोथ भी जो है काफ़ी अच्छी दिखाई पड़ रही है। कुल मिलाकर कम्प्लीटली पॉजिटिविटी दिखाई पड़ रही है इस कंपनी को लेकर। ऐसे में जो है आप इसके लिए पॉजिटिव रह सकते हो, चाहे short term के लिए हो या लॉन्ग टर्म के लिए, कंपनी काफ़ी अच्छा सा मूवमेंट और रिजल्ट्स यानी कि रिटर्न्स दे सकती है। तो अगली हम अगली कंपनी की बात करें वो है Aptus value housing finance limited. अब इसमें जो है हमने अप्रॉक्स 360 के अप्रॉक्स बाइंग की थी, उसके बाद जो है स्टॉक ने अच्छा खासा मूव दिखाया, 5% अप्रॉक्स जो है हमने वहाँ पर बुक किया था और उसके बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट जो है करेक्ट हुआ और स्टॉक ने जो है काफ़ी तगड़ा वाला डाउन ट्रेंड दिखाया है। अब ऐसे में जो है स्टॉक काफ़ी अच्छे सपोर्ट पर ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ पर देखते हो तो एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन बना हुआ है। अब ऐसे में जो है स्टॉक यहाँ पर दो चांसेस बनते हैं। पहला जो है ये अपने एक और सपोर्ट पर आए, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि 280 से 290 पे होने वाला है। और इसके अलावा दूसरा चांस ये बनता है कि अगर यहाँ से रिवर्सल देता है तो वो यहाँ से ऊपर भी जा सकता है। अब ऐसे में जो है सेक्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई पड़ रहा है और ऐसे में ये उम्मीद रख सकते हैं कि इससे ज़्यादा जो है ये स्टॉक नीचे ना आए। बाकी अगर मार्केट नेगेटिव रहता है तो उसका हम भी कुछ नहीं कर सकते, स्टॉक के साथ साथ जो है करेक्शन और भी देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो है अगली कंपनी की बात करें वो है एस आर एम कंस्ट्रक्शंस। अगर आप इस कंपनी के फंडामेंटल्स देखोगे काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। कुल मिलाकर जो भी इंफ्रा के स्टॉक्स थे वो आज काफ़ी अच्छे मूव देते हुए दिखाई दिए थे। और इस स्टॉक की बात करें तो इसका रिजल्ट्स भी जो है काफ़ी अच्छे आए हैं। I think इसका रिजल्ट आज आ गया था। और इसके अलावा जो है इस स्टॉक ने आज 10% का तगड़ा वाला मूव दिया है और अपने जो है ऑल टाइम हाई को जो है इसने ब्रेक किया है। अब ऐसे में जो है अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है तो ये जो है एक और अपसाइड वाले मूवमेंट की तरफ आगे बढ़ सकता है। ऐसे में आप नज़र बना के रख सकते हो, कोई बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। अपना रिसर्च करें और आप इन्वेस्ट करने से पहले अपने Financial Advisor से ज़रूर पूछें। अगली कंपनी की बात करें तो वो है जैगल प्रीपेड लिमिटेड। अगर आप इसकी बात करते हो तो यहाँ पर जो है एक काफ़ी तगड़ा वाला मूवमेंट बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप आप देखते हो तो एक पहले एक बड़ा सा मूव दिया, उसके बाद जो है एक वीसीपी टाइप का जो है बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा आप इसके वॉल्यूम देखोगे तो वो भी डिक्रीज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब ऐसे में जो है ये जब भी ये वीसीपी वाले पैटर्न को ब्रेक करता है तब जो है एक अच्छे खासे मूव देने का इसका पोटेंशियल है। तो यहाँ पर जो है नज़र बना के रख सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए मैं इस स्टॉक की तरफ बढ़ने को नहीं बोलूँगा, बट short term के लिए या फिर स्विंग ट्रेड के लिए अगर यहाँ पर एक मूव आता है तो आप अच्छा खासा कैप्चर यहाँ पर कर सकते हो।
बात करें तो वो जो है आज वारी एनर्जी का रिजल्ट आने वाला है। अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने जो है प्री मूव दिया है, तो ऐसे में उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छा अच्छा रिजल्ट आए। अगर रिजल्ट ख़राब आता है तो स्टॉक जो है एक डाउन ट्रेंड दिखा सकता है। और इसके अलावा एक और स्टॉक की बात करें वो है एम्बर एंटरप्राइजेस। अगर आप इस स्टॉक को जानते हो तो हमने जो है अप्रॉक्स 5000 के करीब जो है इसकी बाइंग की थी और इसके बाद जो है तगड़ा वाला रिटर्न इसने दिया था। अभी जो है हम 80% तो इसमें सेल कर चुके हैं, 20% होल्ड है। इसके अलावा आप अगर आप अभी का टाइम देखोगे तो स्टॉक जो है एक काफ़ी अच्छा खासा मूव देने की तैयारी में लग रहा है। अगर यहाँ पर देखोगे तो एक तगड़ा वाला सेटअप बनते हुए यहाँ पर आपको दिखाई दे देगा। अगर यहाँ से जो है यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक काफ़ी अच्छे खासे साढ़े छः हज़ार के सात हज़ार के टारगेट भी दिखाई दे सकता है। यहाँ पर अगर अगर आप इसके वॉल्यूम्स देखो तो वो यहाँ पर गिरते हुए दिखे हैं। अगर यहाँ पर प्रॉपर वीसीपी वाला सेटअप बना तो यहाँ पर आप अगले रिटर्न्स की उम्मीद रख सकते हो। फिलहाल कोई बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। Financial Advisor से ज़रूर कंफर्म करें। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।